तो ये जो एक्सपेरिमेंट है ये है Planck constant using photo cell. तो इस एक्सपेरिमेंट की सहायता से आपको planck's constant निकालना है। तो एपरेटस आपके सामने है। एक तो आपको दे रखा है लाइट सोर्स, जो कि एक नॉर्मल बल्ब है, और इसमें इसके अंदर आपको सारी कलर की वेवलेंथ मिल जाएगी, यानी कि ये मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स नहीं है। और ये है आपका Photo cell, ठीक है। तो जो लाइट यहाँ से निकल रही है वो सीधी आपको इस Photo cell में अप्लाई करनी है, ठीक है। इसके सामने इसकी लाइन ऑफ एक्सिस पे रखना है ताकि लाइट जो है इसके अंदर मैक्सिमम जाए। और कनेक्शन जो है हमने यहाँ पर as per this circuit diagram किए हुए हैं। तो जो Photo cell है उसका जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो जो आपका माइक्रो एमीटर है उसके पॉजिटिव से जोड़ना है, और नेगेटिव को बैटरी के नेगेटिव से और पॉजिटिव टर्मिनल को Photo cell के नेगेटिव से जोड़ना है। वोल्ट मीटर इसके अंदर इनबिल्ट है, और जो बाकी कनेक्शन जो मैंने आपको बताया वो आपको जो है खुद से करना है आ, ये वायर की सहायता से, ठीक है। तो कनेक्शन करने के बाद में आपको जैसे यहाँ पर दिख रहा होगा जो लाइट सोर्स हम यूज़ ले रहे हैं, इस लाइट सोर्स में जो लाइट इस पर इंसिडेंट होगी तो उससे क्या होगा, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा, और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा तो इलेक्ट्रॉन जो है निकलेंगे फोटोन की सहायता से। तो इलेक्ट्रॉन जब निकलेंगे तो हम जब सर्किट पूरा जोड़ चुके हैं तो हमें उस इलेक्ट्रॉन के कारण जो करंट है वो यहाँ मिल रही है। तो आपको यहाँ दिख रही होगी माइक्रो एमीटर है ये, तो माइनस का point three five micro ammeter current आपको यहाँ पर मिल रही है। वो मेरा हाथ आ गया था इसलिए करंट की वैल्यू कम हो गई, अदरवाइज़ ये आपको यहाँ से देखोगे तो माइनस का पॉइंट फोर वन अभी आ रही है। अब हम क्या करेंगे, और साथ में वोल्टेज देखोगे तो वोल्टेज हमने अभी अप्लाई नहीं कर रखा है, जो हमारी वोल्टेज की नॉब है वो ज़ीरो पर है। तो वोल्ट मीटर में रीडिंग आपकी लगभग पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू है, ओके। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर वोल्टेज अप्लाई करेंगे इस तरह से कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एमिट होना बंद हो जाए, यानी कि हम स्टॉपिंग पोटेंशियल अप्लाई करेंगे जिससे कि इलेक्ट्रॉन जो एक्सीलरेट होके निकल रहे थे फोटोन की सहायता से, वो इलेक्ट्रॉन निकलना बंद हो जाएंगे। तो मैं यहाँ से अप्लाई कर रहा हूँ, तो जब मैं वोल्टेज बढ़ा रहा हूँ तो यहाँ पर आपको वोल्टेज की रीडिंग दिखेगी और साथ में यहाँ पर इसके करंट की वैल्यू को आपको देखोगे घटते हुए मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ राइट में जो वोल्ट मीटर की रीडिंग है वो बढ़ती हुई मिल रही है और एमीटर की रीडिंग आपको घटते हुए मिल रही है। तो जो करंट आ रही है उसको आप ज़ीरो कर दो, ये ज़ीरो हो गया। तो ज़ीरो करंट पर जो वोल्टेज आपको मिल रही है वो है आपकी स्टॉपिंग पोटेंशियल, ठीक है। तो ये मैंने बिना फिल्टर के किया है, अभी मैंने कोई फिल्टर नहीं लगाया। अब मैं क्या करता हूँ, एक फिल्टर लगाता हूँ। तो मैं ब्लू कलर का, ये ब्लू कलर का फिल्टर है और मैं इसको यहाँ पर लगा रहा हूँ। तो जब आप फिल्टर लगाओगे तो उस केस में आपको फिर से क्या करना है, एक बार इसको वोल्टेज को ज़ीरो कर दो। तो जब वोल्टेज ज़ीरो हो गया तो आपको करंट की कोई वैल्यू मिल रही है point one six micro ampere. अब क्या करना है आपको, फिर से वही प्रोसेस करना है, वोल्टेज इस तरह से बढ़ाओ कि स्टॉपिंग पोटेंशियल की कंडीशन आ जाए और करंट की वैल्यू ज़ीरो हो जाए। तो मैं वोल्टेज बढ़ा रहा हूँ और इसके साथ साथ करंट की वैल्यू आपको कम होते हुए मिल रही है। तो वोल्टेज की वो वैल्यू जिस पे करंट ज़ीरो हो जाए वो आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल कहलाएगा। तो ये है आपका ज़ीरो करंट, और जो वोल्टेज आ रहा है point seven three two voltage, वो है आपका ब्लू फिल्टर के करस्पॉन्डिंग जो है आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल। ओके, अब इसी प्रकार से आपको क्या करना है, डिफरेंट फिल्टर्स को जो है यहाँ पर यूज़ लेना है और डिफरेंट फिल्टर्स के करस्पॉन्डिंग स्टॉपिंग पोटेंशियल आपको फाइंड करना है। उसके बाद में आपको जो एक टेबल बनानी है, उस टेबल में आपको लिखना है, जैसे कि ब्लू फिल्टर आपने यूज़ लिया तो ब्लू फिल्टर के लिए आपने स्टॉपिंग पोटेंशियल लिखा। जैसे आपने अगला ग्रीन फिल्टर यूज़ लिया तो ग्रीन फिल्टर के करस्पॉन्डिंग आपने स्टॉपिंग पोटेंशियल लिखा। तो हर एक फिल्टर के करस्पॉन्डिंग आपने स्टॉपिंग पोटेंशियल लिखा। अब जो फार्मूला planck's constant का हम यूज़ ले रहे हैं वो है E into V two minus V one lambda one lambda two divide by C into lambda two minus lambda one. यहाँ पर जो we one और we to है तो आपने एक सेट लिया जिसमें आपने एक ब्लू फिल्टर लिया और एक ग्रीन फिल्टर लिया। तो ब्लू फिल्टर के करस्पॉन्डिंग जो वोल्टेज आया था स्टॉपिंग पोटेंशियल, उसको आपने कहा we one. Green के लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल आया उसको आपने कहा we to. We one और we to की वैल्यू यहाँ इस फॉर्मूले में पुट करोगे और लैम्डा वन लैम्डा टू क्या है, ब्लू कलर के लिए जो वेवलेंथ है वो आपकी हो जाएगी लैम्डा वन और ग्रीन कलर के लिए जो वेवलेंथ हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी lambda two. Obviously lambda two ज़्यादा होगा तो आपको ज़्यादा कलर जो, जैसे कि आपका विबग्योर जो है वो आपको याद रखना है, तो वॉयलेट, इंडिगो, ब्लू, तो रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है तो आपका जो सेट है वो इस तरह से होना चाहिए कि जो लोअर वेवलेंथ है वो पहला है और अपर वेवलेंथ है जो बाद में है। तो इस तरह से आपको फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है जहाँ पर सी क्या, सी है आपका वेलोसिटी ऑफ लाइट। ओके, और इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको एच की वैल्यू मिल जाएगी। तो आपको इसी प्रकार से एक दूसरा सेट लेना है जिसके लिए आपको ग्रीन, येलो या कोई भी कॉम्बिनेशन ले लो, लेकिन सीक्वेंस इस तरह से रहना चाहिए कि जो आपका लोअर वेवलेंथ है वो पहला आ जाए we one के करस्पॉन्डिंग और अप, जो अपर वेवलेंथ है वो we to के करस्पॉन्डिंग आ जाए। फॉर्मूले में पुट करोगे और डिफरेंट एच जो आपको मिलेगा उसका एवरेज लोगे तो आपको planck's constant मिल जाएगा।